ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। स्वागत है आप सभी का मेरे Bhakti Bhavna YouTube channel पर। दोस्तों, आज मैं आपको होलिका दहन के कुछ उपाय बताऊंगा, साथ ही भाग्यशाली राशियों के बारे में जानकारी दूंगा। इस बार होलिका दहन पर सर्वार्थ सिद्धि योग बना हुआ है, जो बहुत ही बड़ा योग माना जाता है। इस बार होलिका दहन पर तीन बड़े योग बन रहे हैं। ग्रहण की स्थिति बहुत ही अच्छी है, साथ ही इस बार भद्रा का भी कोई ऐसा विचार नहीं है, तो इसलिए योग बहुत ही अच्छे बन रहे हैं। होलिका दहन का जो दिन होता है ये बहुत ही पवित्र दिन होता है। इस दिन जो भी पूजा पाठ किए जाएं उनका विशेष लाभ मिलता है। साथ ही इस दिन आठ राशियां बेहद ही भाग्यशाली रहने वाली हैं। होलिका दहन के दिन जो भी उपाय करते हैं उसका बहुत बड़ा लाभ मिलता है। सबसे पहला बात तो इस दिन फाल्गुन पूर्णमासी होती है और होलिका दहन के दूसरे दिन भी बहुत ही अच्छे उपाय किए जाते हैं जिनका लाभ बहुत ज़्यादा मिलता है। शादी नहीं हो पा रही है या बिजनेस आपका अच्छा नहीं चल रहा है, जॉब नहीं मिल पा रही है, किसी भी प्रकार की कोई परेशानी है तो आपको इस दिन उपाय जरूर करने चाहिए। साथ ही होलिका दहन की राख घर में ला करके रखनी चाहिए और उसका नियमित रूप से टीका करना चाहिए। होलिका दहन जब जल रही हो तो सूखा गोला आपको लेकर के आना है और सूखा गोला आपको ऊपर से काटना है। काटने के बाद में उसमें एक चम्मच गाय का घी आपको डालना है। साथ ही सात काली मिर्च और सात लौंग आपको उसके अंदर डालनी है और पांच प्रकार की मिठाई आपको उसके अंदर डालनी है। अब गोले को ऊपर से मोली से सात बार बांधेंगे। उसके बाद में साथ ही इस पर काले और लाल टीके लगाएंगे साथ साथ, और घर वालों के ऊपर से सात बार उसारना है। सात बार उसारने के बाद में सभी का हाथ लगवाने के बाद में यह नारियल आपको ग्यारह परिक्रमा होलिका दहन की देते हुए वहाँ चढ़ा देना है। आपकी सारी व्याधाएं, सारी परेशानियां दूर हो जाएंगी। होलिका दहन वाली जगह पर दीपक जला के आएँ। पीपल वृक्ष के नीचे भगवान शिव के सामने, पितरों की फोटो के सामने दीपक जलाएं। इससे आपकी सभी मनोकामना पूरी होगी। साथ ही पीपल वृक्ष के नीचे दीपक जला के सात परिक्रमा देनी चाहिए। लक्ष्मी नारायण भगवान के सामने इस दिन दीपक जरूर जलाना चाहिए। सत्यनारायण भगवान मनवांछित फल प्रदान करते हैं। तो ये छोटे-छोटे से उपाय हैं जिनका लाभ विशेष मिलता है। साथ ही धतूरे का फल लेना है, उस पर पीला चंदन लगा देना है और वह धतूरे का फल भगवान शिव का अभिषेक करने के बाद में शिवलिंग पर आपको चढ़ा देना है। अपनी इच्छा बोलते हुए जो भी आपके मन में कामना है, जो भी आपकी इच्छा है, वह प्रत्येक इच्छा पूरी होगी। इस दिन गेहूं की बाली और साथ ही चने आपको होलिका दिन में भून करके खाने हैं, होलिका दिन में भी डालें और शिवलिंग पे भी चढ़ाएं। ये चीज़ें बहुत ही शुभ माने जाते हैं और भगवान प्रसन्न होकर के मनवांछित फल प्रदान करते हैं। बहुत अच्छे योग हैं। तो दोस्तों ये जो योग है बहुत ही बढ़िया और उपाय बहुत ही अच्छे हैं। साथ ही mesh Rashi, Mithun Rashi, Singh Rashi, kanya rashi, Tula Rashi, dhanu rashi, kumbh और मीन राशि, ये आठ राशियां हैं जो इस दिन बेहद ही भाग्यशाली रहने वाली हैं। भगवान की कृपा से आपके सभी कार्य सिद्ध होंगे। वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही कमेंट में ओम नमः शिवाय जरूर लिखें। भगवान शिव की कृपा से, उनके आशीर्वाद से आपके सभी कार्य सिद्ध होंगे। धन बढ़ेगा, सुख समृद्धि बढ़ेगी और जीवन में आ रही सारी समस्याएं दूर हो जाएंगी। साथ ही कमेंट में आप जय माता दी जरूर लिखें।